लियो लियो लियो, क्या कर रही है? ए लियो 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 लियो, आपका नया पट्टा आया है आपके लिए। कितने सुंदर लग रहे हो आप।
hello friends, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो स्वागत है इन खूबसूरत से फूलों के साथ आपका मेरे YouTube channel be natural with me में। तो फ्रेंड्स देखिए कितना सुंदर मेरा गार्डन ये लग रहा है और फूलों से ये भरा हुआ है। तो पेटोनिया के जो फ्लावर्स हैं वो बिल्कुल फ्रेंड्स पीक में है, अपनी फ्लावरिंग टाइम उनकी पीक में चल रही है। तो बहुत अच्छे से ये ब्लूम कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग भी इस तरीके का गार्डन अपने अपना गार्डन इस तरीके से बनाना चाहते हैं जैसे कि मेरा गार्डन बना हुआ है, फूलों से खिला हुआ है, तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। क्योंकि मैं अपने चैनल में फ्रेंड्स बहुत सारी ऐसी gardening_tips मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ और क्या-क्या मैं अपने प्लांट्स को देती हूँ, क्या-क्या उनमें फर्टिलाइज़र डालती हूँ, किस समय मैं कौन सा प्लांट लगाती हूँ, तो ये सब जानकारी मैं आपको अपने चैनल में देती हूँ फ्रेंड्स। तो आ, मेरे चैनल को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ उसकी जानकारी आपको मिल सके। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो का टॉपिक ये है, मतलब आज की वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि मैं कल मार्केट गई थी तो मैं वहाँ से क्या-क्या किन-किन चीज़ों की शॉपिंग करके लाई हूँ और आप लोग भी उन चीज़ों की शॉपिंग अब कर सकते हैं। तो बने रहिएगा मेरी वीडियो में एंड तक। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने कल क्या-क्या शॉपिंग की है। मैं मार्केट गई थी तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको दिखा दूँ कि मैं वहाँ से कुछ सीड्स लेकर आई थी जो कि अब गर्मियों के सीज़न के हैं। तो उनमें सबसे पहले था फ्रेंड्स भिंडी। तो ये रेड भिंडी है फ्रेंड्स, ये मैं पहली बार लगाऊंगी अपने kitchengarden में। और ये मैं लॉन्ग बीन्स लेकर आई थी एक पैकेट, और एक पैकेट फ्रेंड्स मैं ये जीनिया के सीड्स लेकर आई थी, तो मैं इनको लगा दूंगी क्योंकि अभी नर्सरी में ये प्लांट नहीं मिलेंगे फ्रेंड्स, तो आप इनकी नर्सरी तैयार कर सकते हैं। तो ये थर्टी थर्टी रुपीज़ के पैकेट थे, तो इसमें बहुत सारा हमारा जो है प्लांट लग जाएगा। नेक्स्ट मैं लेकर आई थी फ्रेंड्स एग्लोनिमा का प्लांट। तो ये फ्रेंड्स मुझे सिक्सटी रुपीज़ का पड़ा। तो ये जो बड़ा प्लांट होता है फ्रेंड्स बहुत महंगा मिलता है, तो ये छोटा था तो सिक्सटी रुपीज़ का आ, मुझे मिल गया है। बहुत ही हेल्दी प्लांट है ये, तो मैं इन सबको जो है शिफ्ट कर दूंगी बाद में दूसरे पॉट में, अच्छा पॉट मैं इनको दे दूंगी। और ये चार पांच प्लांट मैं लेकर आई थी फ्रेंड्स शिमला मिर्च के, और तीन प्लांट मैं लाई थी हरी मिर्च के, दो प्लांट मैंने लिए थे टमाटर के। तो ये सब प्लांट्स जो मैंने लिए हैं फ्रेंड्स आप अभी लगा सकते हैं। और ये दो प्लांट्स फ्रेंड्स फूलों के हैं, ये जरबेरा फ्लावरिंग प्लांट है।
तो ये फ्रेंड्स मुझे फोर्टी फोर्टी रुपीज़ का पड़ा एक। तो मैं दो प्लांट लेकर आई थी तो ये परमानेंट प्लांट है तो जो बड़ा प्लांट होता है फ्रेंड्स वो बहुत महँगा मिलता है। तो मैंने कल ही पता करा था तो साढ़े तीन सौ रुपये का बोल रहे थे तो मैं, मेरे को ये फोर्टी रुपीज़ का मिला तो मैं, मैंने फिर जो है फ्रेंड्स दो प्लांट ले लिए हैं तो सही पड़ गया है मुझे। और फ्रेंड्स साथ ही साथ आप जो है बीन्स और क्या बोलते हैं, ये कद्दू, लौकी, तोरी, ये इन सब के खीरा वगैरह इन सब के बीज भी आप ले सकते हैं। और बैंगन के पौधे आप अभी लगा सकते हैं। तो वो तो मैंने पहले ही ले लिए थे फ्रेंड्स तो कल जो मैंने शॉपिंग की है वो मैं आपको दिखा रही हूँ। तो बाकी सीड्स भी आप अभी ले सकते हैं क्योंकि अब गर्मी की सीज़न की तैयारी करने का टाइम हो गया है फ्रेंड्स। तो यही थी मेरी आज की छोटी सी शेयरिंग फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स मेरे जो है 500 सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं 539 तो मेरी बेटी बहुत दिन से पीछे पड़ी थी कि मम्मी सेलिब्रेट करते हैं। मैंने बोला कि 500 में थोड़ी सेलिब्रेट करते हैं, जब वन के हो जाएँगे तब सेलिब्रेट करेंगे। तो उसने बोला कि नहीं 500 में भी करते हैं, करो मम्मी सेलिब्रेट। तो उसकी खुशी के लिए मैं, मैंने बिस्किट का केक बनाया था फ्रेंड्स यूट्यूब पर देखकर। तो अगर हमको कुछ भी नहीं आता है तो यूट्यूब में आप देखकर सारी चीज़ें आप सीख सकते हैं। तो हमने केक बनाया था फ्रेंड्स तो खाने में तो वो टेस्टी था, लेकिन देखिए जो मेरा बैटर था ना वो कम था और मैंने जो बर्तन था ना वो मैंने बड़ा ले लिया था। तो जब निकालते समय ना वो टूट गया था केक तो बस हमने थोड़ा सा उसको ऐसे ही इकट्ठे कर लिया था तो वो कट नहीं रहा था, बस हमने इकट्ठा करके वो बना लिया था, बस जैसे तैसे कि चलो फाइव हंड्रेड पूरे हो गए हैं तो बहुत जल्दी वन के भी पूरे हो जाएँगे अगर इसी तरीके से मैं मेहनत करती रही फ्रेंड्स। तो बस फ्रेंड्स यही थी मेरी आज की छोटी सी शेयरिंग। I hope मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर मेरे चैनल पर नए हैं फ्रेंड्स तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।